देश में क्रूना वारेस का संकट एक बार फिर से गहराता दिख रहा है बीते कुछ दिनों में जिस तरह हर रोज आने वाले मामलों की संख्या बढ़ी है उससे सरकार की चिंता भी बढ़ गई है यही कारण है कि बीते दिन स्वास मंत्राले ने भी इस बात को स्विकारा कि क्रूना पर हालात बच से बत्तर होते दिख रहे हैं सरकार का ये भी कहना है कि हमको हलके में नहीं लेना चाहिए सरकार ने इशारे में ही सही लेकिन ये बात साफ कर दी है कि अगर ऐसे हालाद बने तो लॉक्डाउन देश्ट में फिर वापसी करेगा लेकिन वो कैसा होगा वो भी आज केंदरी ग्रहमंत्राले ने साफ कर दिया है केंदरी सरकार ने राज्यों को हिदायर दी है कि वो माइक्रो कंटेंडमेंट जून तक ही सीमित न रहें बलकि जिला अश्टर पर लॉक्डाउन जैसी पावंद्यां में लगा सकते हैं कई जिलों में क्रोना संक्रमर में तेजी को देखते वे केंद सरकार ने ये सला दी है केंदरी स्वास सचिव राजिश बूशन की और से सभी राज्यों के प्रमोक सचिवों को पत्र लिखकर ये बात कही गई है उन्होंने पत्र में लिखा है कि क्रोना की नई लहर जिस तरह तेजी से बढ़ रही है उससे हमारे स्वास धांचे की ही चरमराने का खत्रा पैदा हो गया है इस मौके पर किसी भी तरह की ढिलाए की हमें भारिकी मत चुकानी पड़ सकती है यानि केंद ने साफ कर दिया है कि लॉकडाउन तो आ रहा है लेकिन जहां इसकी जुरुरत है इस बार का लॉकडाउन जिलास्ता पर कलेक्टर लगा सकेंगे और सरकार ने इसकी अनुमती भी दे दी है वही महराष्ट के हेल्थ मिनिस्टर राजिश टोपे ने राज में दुबारा लॉकडाउन लगाने की बात कही है टोपे ने कहा है कि अगर क्रोना मरीजों की संख्या इसी प्रकास से बढ़ती है तो लॉकडाउन लगाने के अलावा दूसरा कोई विकल्प सरकार के पास नहीं बचेगा उन्होंने कहा कि इस विशय पर मुख मंत्री और महराष्ट के कैबनेट जल्द फैसला लेगी टोपे ने बताया कि हम क्रोना मामले पर लगातार नजर बनाए हुए हैं कि ये लॉकडाउन कितने दिन का होगा इस पर अभी तक फैसला नहीं लिया गया है कुछ लोगों का कहना है कि ये लॉकडाउन एक सप्ता का होना चाहिए वहीं कुछ लोगों का कहना है कि चेन को तोड़ने के लिए कम से कम 15 दिन का लॉकडाउन करना आविशक है वहीं आज जब एम्स डिरेक्टर रणदीब गुलेरिया से पूछा गया कि देश में फिर से लॉकडाउन लगने की कितनी संभावना है तो उन्होंने कहा कि पूर्णी प्रदेश में लॉकडाउन लगाना तो मुश्किल है मुझे लगता है कि जिन इलाखों में आचानक केस बढ़ गए हैं उनकी पहचान करके छूटे छूटे कंटेन्मेंट जोन बना दिये जाएं जो इस्थानी इस तर पर लॉकडाउन की तरह ही होंगे ऐसे इलाखे में हर वेक्ति की जाच करके पॉजटिव पाए गए लोगों को आईसुलेट करें और इलाज करें उन्होंने कहा कि पहले यही रड़नेती अपनाई गई थी अब भी कुछ ऐसा ही करना होगा अगर हम कंटेन्मेंट जोन बनाएंगे तो शहर के दूसरे हिस्से संक्रमन की चपेट में आने से बच जाएंगे यही उन्होंने भी जिलेवार लॉकडाउन पर सहमती जताई जो की केन सरकार ने भी बताया है यानि साफ है कि लॉकडाउन तो आ रहा है लेकिन वो इस बार पूरे देश में नहीं बलके जिले भरका होगा वही आज महराष्ट में कोविड-19 मामलों की बढ़ती संख्या के बाद नंदुर बार जिला प्रशासन ने बुधवार यानि की आज 31 मार्श की आधी रात्री से 15 अप्रेल की मद रात्री तक लॉकडाउन लगाने का आदेश दिया है पिछले कुछ दिनों से जिले में क्रोना मामलों की संख्या में लगातार व्रद्वी के कारण इस्तिती चिंता जनक बनी हुई है वहीं खबर है कि महराष्ट में अप्रेल की शुवात में लॉकडाउन लगाया जा सकता है क्रोना के बढ़ते मामलों को देखते विराज भी नाइट कर्फ्यू लगाया गया है फिर भी अगर नए मामलों में कमी नहीं आई तो लॉकडाउन लगाने की भी तैयारी सरकार की तरफ से की जा रही है इस बात की आशंका जताई जा रही है कि अप्रेल की शुवाती सब्ता में लॉकडाउन लगाया जा सकता है यदि क्रोना की रफ्तार और लोगों की लापरवाही कम नहीं हुई तो आपको क्या लगता है देश में लॉकडाउन वापस आएगा या नहीं नीचे कमन बॉक्स में लिख कर बताईए वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूले साथ ही क्रोना वाइरेस और लागडाउन से जुड़ी हर खबर सक्से पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें